Hello everyone, welcome back to Vigyan Institute. Today we are going to discuss about the vector algebra. Class मैंने आपको इस टॉपिक की ऑलरेडी दो वीडियो बना दी है, इसमें पूरा डिटेल मैंने एक्सप्लेन किया है। जितना भी इसमें कॉन्सेप्ट था वो मैंने प्रीवियस दो वीडियो में बहुत ही डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है। अभी तक मैंने इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं कराए थे। अब ये जो वीडियो मैं बनाने वाला हूँ आपके लिए, इसमें मैं आपके साथ बहुत ही सिलेक्टिव क्वेश्चन मैंने सेलेक्ट किए हैं, वही मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो एक भी क्वेश्चन आप स्किप ना करें, ठीक है। जो मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ इन्हीं क्वेश्चन की और इस टाइप के क्वेश्चन की आपको मैक्सिमम क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। क्योंकि बोर्ड में देखो बहुत ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं आते हैं, ठीक है, ईजी टू मॉडरेट क्वेश्चन आते हैं, बहुत टफ लेवल के क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं आते हैं। तो मैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू को देखते हुए मैं आपके लिए कुछ क्वेश्चन सिलेक्टिव क्वेश्चन लेके आया हूँ, ठीक है। सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से पढ़ने हैं, आपको नोट्स रेडी करने हैं और इसी टाइप के क्वेश्चन की आपको प्रैक्टिस करनी है। डेफिनेटली आप बोर्ड में जो क्वेश्चन आपको मिलेंगे इस चैप्टर से डेफिनेटली आप सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो मैं डिस्कस करूंगा क्वेश्चन वन से। क्वेश्चन वन में क्या है मैं फिर भी आप ये पहले बता देता हूं। इससे पहले आपको सबसे ज़्यादा आपको जो है क्लियर जो होना चाहिए टॉपिक, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है direction cosine, unit vector, angle between two lines, coplanar, ठीक है, और डॉट और क्रॉस प्रोडक्ट। अगर आपने ये टॉपिक इतना कवर कर लिया, समझो वेक्टर आपका फिनिश हो जाएगा, ठीक है, इतना ही इनफ है। तो सबसे पहले मैं एक क्वेश्चन यहाँ पर एक लिखता हूँ यहाँ पर, ठीक है, फिर डिस्कस करता हूँ आप साथ। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है में क्या गिवन है, आपको क्या फाइंड करना है, सुनेंगे ध्यान से। क्वेश्चन वन मैं आपको बहुत ही सिलेक्टिव क्वेश्चन आपको कराने वाला हूँ, ठीक है। मैं क्वेश्चन वन आपके लिए लेकर आया। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या गिवन है आपको, गिवन है आपको गिवन है A vector, A vector equal to, suppose मैंने यहाँ पर लेट कर लिया four i minus j plus k cap, and आपको बी वेक्टर गिवन है, B vector equal to two i minus two j plus k cap. यहां पर आपको दो वेक्टर के बने, फर्स्ट वेक्टर आपका हो गया ए, सेकंड वेक्टर आपका क्या है बी। आपको फाइंड करना है यूनिट वेक्टर, आपको क्या फाइंड करना है, unit vector, unit vector find करना है आपको, unit vector parallel to parallel to A vector plus B vector. ये आपका क्वेश्चन है, कंप्लीट क्वेश्चन आपका ये है। यहां पर आपको ए वेक्टर गिवन है एंड बी वेक्टर गिवन है, आपको यूनिट वेक्टर फाइंड करना है parallel to A vector plus B vector. आप जानते होंगे, फिर मैंने एक पढ़ाया था फ्री वेक्टर, जितने वेक्टर होते हैं सारे क्या होते हैं, फ्री वेक्टर होते हैं, ठीक है, क्योंकि सभी वेक्टर इटसेल्फ क्या होते हैं, पैरेलल होते हैं, ठीक है। तो अब आपको क्या फाइंड करना है यहाँ पर, A vector plus B vector find करना है, then आपको क्या फाइंड करना है, उसका यूनिट वेक्टर आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो आप यहां से फाइंड करेंगे A vector plus B vector equal to, अगर दोनों को ऐड करेंगे, देखो आई का आई में ऐड होगा तो ये आएगा सिक्स आई, जे को जे में ऐड करेंगे तो क्या आएगा आपका माइनस थ्री जे, और यहां से आपको हो जाएगा प्लस टू के। तो आपने यहां पर क्या फाइंड कर लिया, A vector plus B vector आपने फाइंड कर लिया है। Then क्या फाइंड करना आपको, यूनिट वेक्टर। तो आप अपने माइंड में या फिर लिख सकते हैं आप इसे सी वेक्टर लेट कर लीजिए, आपने लेट कर लिया सी वेक्टर, और आपको ये जो रिजल्ट जो वेक्टर देखो A vector plus B vector के रिजल्ट को आपने क्या लेट कर लिया, सी वेक्टर, और सी वेक्टर का क्या निकालना आपको, यूनिट वेक्टर। तो यूनिट वेक्टर क्या होता है, C cap equal to C vector upon magnitude of C vector. ये आपका होता है यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला, ठीक है। आपने पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा है तो प्रीवियस वीडियो में मैंने बहुत ही डिटेल में डॉट प्रोडक्ट को, क्रॉस प्रोडक्ट को, डायरेक्शन कोसाइन को, डीआरस को, डीसी सबको बहुत ही डिटेल में एक्सप्लेन किया है। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है, पहला वो वीडियो देखेंगे, then ये क्वेश्चन डेफिनेटली आप सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ सी वेक्टर के बना आपको six i minus three j plus two k cap upon magnitude of C vector. C का मैग्नीट्यूड क्या होगा, देखिए सिक्स का स्क्वायर क्या होगा थर्टी सिक्स, प्लस थ्री का स्क्वायर क्या होगा नाइन, टू का स्क्वायर आपका हो जाएगा फोर। तो सॉल्व करेंगे क्या आएगा, देखिए ये क्या हो जाएगा आपका, ये आपका फोर्टी नाइन हो जाएगा। तो यहाँ सॉल्व करने पर क्या आएगा, सी कैप इक्वल टू ये आपका हो जाएगा six i minus three j plus two k cap upon ये आपका हो जाएगा सेवन। तो इस तरह से आपने क्या फाइंड कर लिया, A vector plus B vector को कलेक्ट किया, सी वेक्टर लेट किया, और सी का क्या फाइंड कर दिया आपने, यूनिट वेक्टर। तो यही इसका करेक्ट आंसर है, आपसे यही आपको फाइंड करना था यूनिट वेक्टर, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, अगला क्वेश्चन मैं एक बार नोट कर लेता हूं। देखिए क्वेश्चन क्या आपका गिवन है, आपको डायरेक्शन कोसाइन फाइंड करने, क्या फाइंड करने हैं, डायरेक्शन कोसाइन। मैं लिखता हूं डायरेक्शन कोसाइन पर शॉर्ट लिखता हूं डीसीज, डायरेक्शन कोसाइन, और आपको यहां पर क्या बने three A vector plus two B vector. आपको three A vector plus two B vector इसके क्या फाइंड करने हैं, डायरेक्शन कोसाइन आपको फाइंड करने हैं। यहां पर आपको ए वेक्टर गिवन है, A vector equal to I plus J minus K and B vector आपको गिवन है I plus two j plus three k। देखिए यहां पर आपको दो वेक्टर के बने, फर्स्ट वेक्टर आपका है ए, सेकंड वेक्टर आपका बी। तो आपसे क्या कह रहा है कि आपको three A vector plus two B vector, आपको इसके क्या फाइंड करने हैं, डायरेक्शन कोसाइन आपको फाइंड करने हैं। तो ये समझो अपने माइंड में आप three A vector plus two B vector का जो रिजल्टेंट होगा उसे आप एक वेक्टर सिलेक्ट कर लेंगे, then ठीक ठीक है, then find करेंगे उसका डायरेक्शन कोसाइन। तो यहां से क्या फाइंड करना आपको, थ्री ए वेक्टर, आप यहां पर लिखेंगे three A vector plus two B vector equal to, तो आप क्या करेंगे, ए वेक्टर में आप थ्री से मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो ये आपको हो जाएगा three I cap plus three j cap minus three k cap. आपने यहां पर क्या किया है, ए वेक्टर में थ्री से मल्टीप्लाई कर ली तो आपका three i plus three j minus three k cap आपका हो चुका है, plus two into B vector, B vector क्या आपका ये गिवन टू से इंटू करेंगे क्या आएगा आपका, ये हो जाएगा two i cap plus four j cap plus six k cap, यहां से आपका ये आ चुका है, ठीक है। तो अब यहां से आप सॉल्व करते हैं क्या आएगा, देखिए आई को आई में ऐड करेंगे that will be five i cap, ये आपका हो जाएगा प्लस सेवन जे कैप और ये आपका हो जाएगा प्लस थ्री के कैप। तो यहां पर आपने देखा कि three A vector plus two B vector का रिजल्टेंट क्या आ गया, five i cap plus seven j cap plus three k cap आपका आ चुका है। तो अपने माइंड में आप इसे क्या लेट कर लेंगे, सी वेक्टर आप लेट कर लीजिए, सी वेक्टर। आपने three A vector plus two B vector का लेट कर लिया, सी वेक्टर आप चाहो तो लेट यहाँ लिख सकते हैं, लेट आपने लेट किया है। अब आपको निकालना है इसका डायरेक्शन कोसाइन, और डायरेक्शन कोसाइन कैसे निकालते हैं ये आपको बहुत अच्छे से पता है, ठीक है, क्योंकि मैंने बहुत ही डिटेल में पूरा समझा था डायरेक्शन कोसाइन कैसे फाइंड करते हैं, यूनिट वेक्टर कैसे फाइंड करते हैं, बहुत ही, और दोनों क्या डिफरेंस है ये भी मैंने बताया, ठीक है। अब यहाँ से देखते हैं यहाँ पर क्या आपका five i five i seven j three k plus seven j plus three k cap, ये आपको गिवन है। आपको फाइंड करना है सी वेक्टर इसका डायरेक्शन कोसाइन, तो यहां से फाइंड करेंगे direction cosine D C equal to, तो फर्स्ट क्या होता है, फर्स्ट आपका बनेगा कॉस अल्फा बोल सकते हैं या फिर आप एल भी इसको बोल सकते हैं। तो एल इक्वल टू क्या आएगा फाइव, पहले लेंगे फाइव अपॉन टोटल आपका क्या आएगा, देखिए फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, ये आपका ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, प्लस सेवन का स्क्वायर आपका फोर्टी नाइन हो जाएगा, प्लस थ्री का स्क्वायर आपका नाइन हो जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट वैल्यू तो आपकी ये आ गई। फिर आप फाइंड करेंगे second direction cosine, cos beta equal to, ये आपका आएगा m equal to seven upon root में क्या आएगा, देखिए ऐड करेंगे क्या आएगा, देखिए यहाँ से ये आपका आएगा fifty eight plus five sixty three eighty three, तो ये आपका आएगा seven upon root eighty three. फिर सिमिलरली क्या निकालेंगे, कॉस गामा, थर्ड वाला आपको निकालना है, इक्वल टू होगा एन इक्वल टू ये आ जाएगा three upon root eighty three, ठीक है। तो यहाँ से इस तरह से क्या फाइंड कर लिया आपने, इस रिजल्टेंट जो वेक्टर था उसके डायरेक्शन कोसाइन आपने फाइंड कर लिए हैं। तो यहाँ से L equal to आपने L, देखो L क्या होता है, कॉस अल्फा फर्स्ट फाइंड कर लिया है, similarly cos beta and then cos gamma. तो ये आपके होते हैं डायरेक्शन कोसाइन आपके होते हैं, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्या है, find the value of P। आपको P की वैल्यू फाइंड करनी है और यहाँ पर एक करा दो वेक्टर पैरेलल हैं, तो यहाँ पर मैं एक क्वेश्चन अगला नेट कर लेता हूँ। यहाँ पर let A vector equal to suppose let कर लिया आपने, यहाँ पर लेट कर लिया है three i plus two j plus एक, यहाँ पर है नाइन के कैप आपको गिवन है, ए वेक्टर आपको ये गिवन है एंड बी वेक्टर आपको गिवन है and B vector equal to ये आपका हो जाएगा i cap minus two p j cap plus three k cap. देखिए यहां पर आपको दो वेक्टर गिवन है, ये कह रहा है फर्स्ट वेक्टर आपका ए वेक्टर है, सेकंड आपका बी वेक्टर, और ये कह रहा है कि दोनों वेक्टर पैरेलल हैं, then find the value of P। ये आपका क्वेश्चन है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आप बहुत इजीली से कर सकते हैं। तो मैंने आपको एक पढ़ाया था कोलिनियर। कोलिनियर में देखो पैरेलल नॉन पैरेलल, देखो देखो पैरेलल दो तरह का होता था, एक सेम साइड वाला एक अपोजिट साइड वाला, ठीक है। तो यहाँ पर देखो अब यहाँ पैरेलल बोला गया है, अब अपोजिट डायरेक्शन हो सेम डायरेक्शन हो से बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ से हम चेक करेंगे पैरेलल, तो पैरेलल की कंडीशन क्या आती है, पैरेलल में कोलिनियर वाली कंडीशन लगती है। तो यहाँ पर लगाते हैं A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two. तो ए वन क्या आपका थ्री और ए टू क्या आपका वन। देखिए ए वन क्या आपका थ्री हो गया और ए टू आपका हो जाएगा वन इक्वल टू, तो यहां से आएगा टू अपॉन, यहां से आएगा माइनस का टू पी इक्वल टू, यहां से आपका आएगा नाइन अपॉन थ्री। सॉल्व करने पर क्या आएगा, तो टू से टू कैंसिल, तो यहां से क्या आएगा आपका, एक तो स्टार्टिंग वन वन ले लेते हैं, three upon one equal to one upon minus P आपका हो जाएगा। अगर क्रॉस इंटू सॉल्व करते हैं, यहाँ से क्रॉस करके सॉल्व करते हैं तो क्या आएगा, पी इधर जाएगा तो पी इक्वल टू ये क्या आएगा माइनस का वन अपॉन थ्री। तो यहाँ से पता लगेगा अगर दो लाइन पैरेलल हैं या दो वेक्टर, देखो वेक्टर क्या होता है, एक लाइन सेगमेंट ही होती है जिसकी ये कोई फिक्स डायरेक्शन होती है और इसका फिक्स क्या होता है, मैग्नीट्यूड होता है, ठीक है। तो यहाँ से पता लगेगा अगर दो लाइन पैरेलल हैं या दो वेक्टर पैरेलल हैं तो उसमें क्या क्या कंडीशन होती है, A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two. अगर तीनों का ही रेशियो अगर इक्वल आता है तो ये क्या होता है, कोलिनियर आपका हो जाता है, ठीक है।
अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, आपको फाइंड करना है एंगल बिटवीन टू vectors. तो पहले बताता हूं आपको एंगल बिटवीन टू वेक्टर के लिए फॉर्मूला क्या था, A vector dot B vector equal to magnitude of A vector magnitude of B vector into cos theta. ये आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा vectors के अंदर, डॉट प्रोडक्ट में पढ़ा होगा। एंगल बिटवीन टू वेक्टर का आपका फॉर्मूला होता है A vector dot B vector equal to magnitude of A vector magnitude of B vector into cos theta. अब यहाँ पर ए वेक्टर बी वेक्टर क्या गिवन है वो मैं एक बार नोट कर लेता हूँ, वैल्यू पुट करनी है आपको। देखिए बस यहाँ पर आपको ए वेक्टर गिवन है, A vector equal to I plus J plus K, आपको ए वेक्टर ये गिवन है एंड आपको बी वेक्टर आपको गिवन है, बी वेक्टर गिवन आपको एक्स एक्सिस, आपको एक्स एक्सिस गिवन है। देखिए यहाँ पर दो वेक्टर हैं, फर्स्ट वेक्टर आपका A vector equal to I plus J plus K और सेकंड वेक्टर क्या आपका एक्स एक्सिस है। आपको आपको ए वेक्टर और एक्स एक्सिस के बीच में क्या फाइंड करना आपको एंगल फाइंड करना है। और आप जानते हो एक्स एक्सिस पर वाई क्या होता है जीरो, जेड क्या होता है जीरो। तो यहां से क्या आएगा, ये आपका हो जाएगा I cap plus zero J cap plus zero K cap. तो मैंने क्या कर लिया, एक्स एक्सिस का मैंने क्या निकाल दिया, पोजीशन वेक्टर निकाल दिया। तो यहां से क्या आएगा, B vector equal to I cap plus zero J cap plus zero K cap. अब आपको एंगल फाइंड करना, तो क्या करेंगे आप A vector dot B vector करते हैं। अगर आप आप लिखेंगे A vector dot B vector upon magnitude of A vector magnitude of B vector equal to cos theta, ये आपका फॉर्मूला बन जाएगा। अगर आप ए डॉट बी कर दें, आई इंटू आई क्या आएगा वन, जे क्या हो जाएगा जीरो, के क्या हो जाएगा जीरो, तो आपका सिर्फ आएगा वन। ए डॉट बी क्या आ गया one upon magnitude of A क्या हो जाएगा root three equal to B magnitude क्या हो जाएगा वन, तो कॉस थीटा। तो यहां से अगर आप सॉल्व करते हैं तो यहां थीटा इक्वल टू क्या आएगा, theta equal to cos inverse one upon root three. तो यहां से आपका ये आ गया angle between A vector and X axis. तो यहाँ थीटा क्या आएगा, theta equal to cos inverse one by root three आपका करेक्ट आंसर यहां से आ चुका है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट करा four what value of A. अब यहाँ पर दो वेक्टर हैं, ये कह रहा है कोलिनियर हैं, आपको ऑलरेडी बता दिया है। तो यहाँ पर सपोज मैंने A vector equal to let कर लिया, यहाँ पर क्या बने two I minus three J plus four K cap.
and ये के बना आपको A I cap six J cap minus eight K cap. अब यहां पर देखा दो vector के बने, मैंने क्वेश्चन नोट कर लिया है, यहां पर बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। आपको के बने A vector equal to two I minus three J plus four K and second वाला vector आपको के बने, ये बी vector है आपका A I plus six J minus eight K. ये आपको कोलिनियर कह रहा है आपसे, आर कोलिनियर, ये कोलिनियर हैं तो आपको फाइंड करनी है ए की वैल्यू क्या होगी, ये ए फाइंड करना आपको। तो समझेंगे ध्यान से, मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ाया था कोलिनियर के बारे में। अगर कोलिनियर कहता है, पैरेलल कहता है तो बहुत ही इजी है चेक करना। तो इसके लिए क्या करते हैं, फोर कोलिनियर के लिए करते हैं आप फोर कोलिनियर। तो इसके लिए आपको हो जाएगा A one upon A two, तो ए वन क्या है आपका two upon A equal to B one upon B two क्या हो जाएगा minus three upon six, C one upon C two यहाँ से क्या आएगा फोर अपॉन माइनस एट। आप देखो यहाँ सॉल्व करो क्या आएगा, सीधी बात है वन अपॉन टू आएगा, ये भी वन अपॉन टू आएगा। तो कोई भी स्टार्टिंग के दो सेलेक्ट कर लेते हैं, तो टू अपॉन ए इक्वल क्या आएगा माइनस वन बाई टू आपका हो जाएगा। सॉल्व करेंगे क्या आएगा टू टू या फोर, तो ए इक्वल टू आपका हो जाएगा माइनस का फोर। तो ये करेंगे अगर ये दो लाइंस या दो vector अगर पैरेलल हैं या कोलिनियर हैं तो इस केस में ए की वैल्यू क्या होनी चाहिए, माइनस फोर होनी चाहिए, तभी ये कोलिनियर और पैरेलल दोनों ही पॉसिबल हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, कह रहा है राइट ए vector. आपको एक ऐसा vector लिखना है जिसका मैग्नीट्यूड क्या हो, नाइन हो। ऐसे क्वेश्चन NCERT में भी है, और जहाँ पर मैग्नीट्यूड क्या था, एट था। तो यहाँ पर मैं एक काम कर लेता हूँ, क्वेश्चन यहाँ नोट कर लेता हूँ पहले। यहाँ पर क्वेश्चन गिवन है, एक सेकंड लिख लेते हैं इसको। A vector equal to question आपका minus two I plus J और ये गिवन आपको प्लस टू के। देखिए यहाँ पर आपको एक ए vector गिवन है जिसका आपको पोजीशन vector गिवन है A vector equal to minus two I plus J plus two K, आपको ये vector गिवन है और आपको एक ऐसा vector जनरेट करना है, बनाना है जिसका मैग्नीट्यूड क्या हो, नाइन यूनिट हो। आपको नाइन यूनिट मैग्नीट्यूड वाला एक vector आपको बनाना है, नाइन यूनिट इसका मैग्नीट्यूड हो। तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। अगर कभी आपसे कहता है कि आप एक ऐसा vector जनरेट कीजिए, बनाइए जिसका मैग्नीट्यूड फाइव हो, एट हो, टेन हो, कुछ भी आ जाए ऐसा, ठीक है। तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आप उसका निकालेंगे यूनिट vector.
आप निकालें इसका यूनिट वेक्टर इक्वल टू क्या आएगा, A vector minus two i plus j plus two k upon magnitude of A vector. A vector का मैग्नीट्यूड क्या होगा, माइनस टू का स्क्वायर फोर, यहाँ पर क्या वन, वन का स्क्वायर वन प्लस टू का स्क्वायर क्या आएगा फोर, तो यहाँ से आएगा four plus four eight plus one nine हो जाएगा। तो यहाँ से आपका आएगा A cap equal to minus two i, एक सेकंड थोड़ा नीचे लिख लेता हूँ, minus two i cap plus j cap plus two k cap upon root में आपका आ जाएगा, रूट आपका आएगा थ्री, तो थ्री हो जाएगा, ठीक है, नाइन का रूट थ्री हो जाएगा। ये आपका ए कैप निकल चुका है। अब आपको ऐसा वेक्टर निकालना है जिसका मैग्नीट्यूड क्या हो नाइन। तो अब आप क्या करेंगे, इधर भी आप नाइन से मल्टीप्लाई कर लेंगे और इधर भी आप नाइन से मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो यहाँ से क्या आएगा nine A cap equal to three से डिवाइड करो थ्री आ जाएगा, थ्री के इंटू क्या आएगा minus six i cap plus ये आपका आ जाएगा सिक्स जे कैप, ये आपका थ्री जे कैप हो जाएगा क्योंकि थ्री बचा ना, three j cap plus six k cap. यहाँ से क्या निकल गया आपको, एक ऐसा वेक्टर निकल चुका है जिसका मैग्नीट्यूड क्या है नाइन। इसका मैग्नीट्यूड चेक कर सकते हैं चाहो तो, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, थ्री का स्क्वायर क्या होगा नाइन। आप अगर आपको यकीन नहीं तो आप चेक कर सकते हैं, देखिए सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, थ्री का स्क्वायर क्या आएगा नाइन और सिक्स का स्क्वायर क्या आएगा थर्टी सिक्स। अब आप ऐड करिए thirty six plus thirty six plus nine, ये आपको हो जाएगा एट्टी वन, और एट्टी वन का रूट क्या होता है नाइन। आपको पता लग गया होगा इसका मैग्नीट्यूड क्या आ चुका है नाइन, इसका मैग्नीट्यूड आ चुका है। अगर आपसे कभी भी ऐसा क्वेश्चन कहता है कि एक ऐसा ऐसा वेक्टर निकालो जिसका मैग्नीट्यूड फाइव हो, एट हो, टेन हो, तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आप उसका यूनिट वेक्टर फाइंड करेंगे, then जितना भी यूनिट फाइंड करवाना है उससे आप बोथ साइड मल्टीप्लाई कर लेंगे और आपका करेक्ट आंसर मैच कर जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। देखिए आपसे कह रहा है फाइंड the position vector. आपको इंटरनल एक्सटर्नल वाला एक फॉर्मूला मैंने पढ़ाया होगा, बता देता हूँ। सपोज यहाँ पर ये कह रहा है दो वेक्टर हैं, ये आपका सपोज दो वेक्टर लेट कर लो, से लेट कर लो आप पी वेक्टर, इससे आप लेट कर लो क्यू वेक्टर, दो वेक्टर आप सपोज गिवन है और जगह इसका इंटरनल सपोज डिवीजन गिवन आपको वन रेशियो टू गिवन है, वन रेशियो टू। तो आपको जिस पॉइंट से यहाँ से ब्रेक किया गया है ये आप लेट कर लो आर, तो आपको आर वेक्टर आपको फाइंड करना है। तो आर वेक्टर का फॉर्मूला होता है, इंटरनल डिवीजन की बात कर रहा हूँ मैं, इंटरनल डिवीजन के लिए तो यहाँ से होता है एम टू, लिख सकते हैं, पर एम वन ले सकते हैं, M one into Q vector plus M two into P vector upon M one plus M two. ये होता है आपका इंटरनल डिवीजन के लिए। हालांकि मैंने एक्सप्लेन किया था, फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ एक बार। और अगर यहीं पर होता, ये अगर बाहर होता, इसके बाहर अगर होता, आर आपका इसके बाहर होता, एक्सटर्नल डिवीजन अगर इसका होता, आर यहाँ पर होता, तो उस केस में यहाँ पर भी माइनस आता और यहाँ पर भी आपका माइनस आता, ठीक है। तो यहाँ से ऐसे एक क्वेश्चन लेट कर लेते हैं। ये फर्स्ट अगर प्लस आ रहा है तो आपका इंटरनल डिवीजन लगाते हैं, और अगर नेगेटिव लगा रहे हैं तो it means it will be external division of two vector या लाइन सेगमेंट कह सकते हैं आप, ठीक है। तो यहाँ से अगले पेज पे मैं क्वेश्चन नोट कर लेता हूँ, सारी कहानी क्लियर हो जाएगी आपको। देखिए यहाँ पर आपको गिवन है A vector minus two B vector, अपने माइंड में आप इसे एक वेक्टर लेट कर लीजिए, ठीक है, and two A vector plus B vector, ठीक है। आपको फाइंड करना पोजीशन वेक्टर, आपको क्या फाइंड करना है, एक ऐसा पोजीशन वेक्टर फाइंड करना है जो इस वेक्टर को और इस वेक्टर को क्या करता है, वन रेशियो टू में इंटरनली क्या करता है, डिवीजन करता है, इंटरनली क्या करता है, डिवीजन करता है। जस्ट सपोज मैं लेट कर लेता हूँ, सपोज मैंने लेट किया एक, एक लाइन सेगमेंट है, इसका इनिशियल जो पॉइंट का वेक्टर के बने A vector minus two B vector, और फाइनल पॉइंट का वेक्टर के बने two A vector plus B vector, ये आपको गिवन है। और इसका जो इंटरनल जो डिवीजन हुआ वो क्या हुआ है, वन रेशियो टू में आपका डिवीजन होगा। तो फर्स्ट वाला एम वन आपका क्या आ गया वन, एम टू क्या आ गया आपका टू। तो आपको यहाँ पर एक वेक्टर लेट कर लो, सिलेक्ट कर लो आप ए वेक्टर, इससे आप सिलेक्ट कर लो बी वेक्टर, इसे सेलेक्ट कर लो आप सी वेक्टर। आपको सी वेक्टर का क्या फाइंड करना, पोजीशन वेक्टर। आपने एक लाइन सेगमेंट को वन रेशियो टू में ब्रेक किया है, जिस पॉइंट से ब्रेक किया है उसके क्या फाइंड करना आपको, पोजीशन उसका वेक्टर आपको फाइंड करना है। ऐसे क्वेश्चन आप टेंथ क्लास से पढ़ते आ रहे हैं आप, वहां पर बस एक कोऑर्डिनेट था, यहाँ पर आपका वेक्टर है, डिफरेंस ये है, चीजें सेम है। तो यहाँ से आपका सी वेक्टर इक्वल टू हो जाएगा, सी वेक्टर इक्वल टू, यहां से आप लेंगे two vector into two vector into, ये आपको हो जाएगा A vector minus two B vector plus यहां से आएगा one into two A vector plus B vector upon आपका आएगा M one plus M two, तो यहां से आपका हो जाएगा थ्री। तो यहाँ सी वेक्टर इक्वल टू आपका हो जाएगा, यहाँ देखिए two A vector plus two A vector आपका हो जाएगा फोर ए वेक्टर। फिर नेक्स्ट इंटू होगा माइनस का, देखो माइनस का फोर बी और प्लस का बी, तो ये आपका आ जाएगा माइनस का थ्री बी वेक्टर।
upon three. तो यहाँ से सही आपका सी वेक्टर का निकल गया, C vector equal to four A vector minus three B vector upon three. तो इस तरह से आपने क्या फाइंड कर लिया, सी वेक्टर। जिस पॉइंट से हमने एक लाइन सेगमेंट को वन रेशियो टू में ब्रेक किया था, मैंने उसके पोजीशन वेक्टर फाइंड कर लिए हैं। अगर यहीं पर अगर एक्सटर्नल डिवीजन होता, बाहर से अगर इस लाइन को डिवाइड करता तो यहाँ पर आपका माइनस लगाते और यहाँ पर नीचे भी क्या हो जाता, माइनस आपका लग जाता, ठीक है। तो नीचे पॉइंट में बना जाता आपका, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। देखिए आपका अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। आपको गिवन है A vector cross B vector का मैग्नीट्यूड का whole square plus A vector dot B vector के मैग्नीट्यूड का whole square equal to given आपको फोर हंड्रेड, चार सौ गिवन है। और आपको और क्या गिवन है, and magnitude of A equal to given आपको फाइव, और आपको फाइंड करना मैग्नीट्यूड ऑफ बी क्या होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ये श्योर है डेफिनेटली आपको ये समझ में आएगा, ठीक है। हार्ड नहीं है, बहुत ईजी है, टेंशन फ्री पढ़ाई कीजिए, मैथमेटिक्स बहुत ही ईजी है। बस आप फेयर नोट्स बनाइए और जितने भी क्वेश्चन पढ़ाए जा रहे हैं सभी क्वेश्चन की आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। मैथमेटिक्स आपको ऑटोमेटिकली इजी लगने लग जाएगा, आप लगेगा कि मैथमेटिक्स बहुत इजी है, हम आराम से कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन का देख लेते हैं। यहाँ पर आपके बने A vector cross B vector का whole square plus A vector dot B vector का मैग्नीट्यूड का होल स्क्वायर फोर हंड्रेड के इक्वल गिवन है। तो आपको फाइंड करना है मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर क्या होगा, बी वेक्टर क्या होगा। तो आपने ये पढ़ा है ए क्रॉस बी किसके इक्वल होता है, magnitude of A vector magnitude of B vector into sine theta होता है। ए क्रॉस बी क्या होता है, magnitude of A vector magnitude of B vector into sine theta, n cap होता है। और एन कैप क्या होता है, डायरेक्शन वेक्टर होता है, ये परपेंडिकुलर वेक्टर होता है, नॉर्मल वेक्टर होता है, ठीक है, नॉर्मल यूनिट वेक्टर होता है। तो आप लिखेंगे साइन स्क्वायर थीटा। अगर यहाँ ऊपर होल स्क्वायर तो यहाँ भी स्क्वायर आएगा और यहाँ भी आपका स्क्वायर आएगा, प्लस अगर देखिए यहाँ पर आपका क्या आएगा ए डॉट बी, तो क्या होता है magnitude of A whole square ऊपर है तो मैग्नीट्यूड ऑफ बी यहाँ भी whole square into cos theta, ये आपको पता है ये क्या हो जाएगा आपका, ये cos square theta equal to four hundred, क्योंकि आपको पता है डॉट प्रोडक्ट में क्या होता है, A dot B equal to magnitude of A magnitude of B into cos theta आपका होता है। अब देखिए इन दोनों में कॉमन में देखो, अगर मैं दोनों की बात करूं यहाँ पर भी क्या रहा है, ये देखिए इन दोनों में ही मैग्नीट्यूड ऑफ ए का स्क्वायर मैग्नीट्यूड ऑफ बी का होल स्क्वायर क्या आ रहा है कॉमन, तो आप यहाँ से कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ से आएगा मैग्नीट्यूड ऑफ ए का स्क्वायर मैग्नीट्यूड ऑफ बी का स्क्वायर, और अंदर क्या हो जाएगा, यहाँ बचेगा sine square theta plus cos square theta, ये क्या होता है आपका वन, तो वन लिखने की नीड नहीं है, तो आपका आएगा फोर हंड्रेड। अब देखिए यहाँ पर ए का मैग्नीट्यूड क्या गिवन है फाइव, और इसका भी क्या होल स्क्वायर, तो फाइव का स्क्वायर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, पच्चीस हो जाएगा आपका magnitude of B square equal to ये आपका जाएगा फोर हंड्रेड। अगर आप इससे इसमें डिवाइड करते हैं तो क्या आ जाएगा आपका मैग्नीट्यूड ऑफ बी का होल स्क्वायर आपका आ जाएगा, तो यहाँ से आपका आएगा four hundred upon twenty five. अगर आप रूट लेते हैं तो क्या आएगा magnitude of B, four hundred का रूट क्या आएगा ट्वेंटी, और इसका रूट आपका आ जाएगा फाइव, और डिवाइड करते हैं क्या आएगा फोर। आपको पता लगा इसका मैग्नीट्यूड ऑफ बी क्या आ चुका है, ये आपका फोर आ चुका है, फोर आपका आंसर आ चुका है। ठीक है, यहाँ से आपने ए मैग्नीट्यूड के बनता फाइव और बी क्या आपका आ गया फोर, तो इस तरह इसका करेक्ट इसका आंसर आ चुका है। अब देखिए, अब देखते हैं यहाँ से नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ये कह रहा है फाइंड फाइंड लैम्डा फाइंड करना है, और यहाँ पर एक कोप्लेनर बोल रहा है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं यहाँ से लिख लेता हूँ एक बार आपको। यहाँ पर गिवन है next question, A vector equal to, ये गिवन आपको i plus three j plus k cap. यहाँ पर आपको A vector equal to given है i plus three j plus k cap आपको गिवन है, और यहाँ से आप लेट करेंगे B vector equal to B vector equal to two i cap minus j cap minus four k cap and C vector equal to आपको गिवन है lambda j cap plus three k cap. अब यहां पर आपको तीन वेक्टर गिवन हैं, vector A, vector B and vector C, और ये कह रहा है कि ये तीनों वेक्टर क्या हैं, कोप्लेनर हैं। कोप्लेनर कोप्लेनर मतलब तीनों वेक्टर एक ही प्लेन के अंदर क्या करते हैं, लाई करते हैं। If all three vector lie in a single plane that that will be coplanar. आपको ये गिवन है कि तीनों प्लेन, तीनों वेक्टर एक ही प्लेन में लाई करते हैं और आपको लैम्डा की वैल्यू फाइंड करनी है। ये जो लैम्डा आपको गिवन है, इस लैम्डा की वैल्यू क्या होगी ये फाइंड करना है। अब जब आपको ऑलरेडी ये गिवन है कि तीन वेक्टर आपके क्या हैं, कोप्लेनर हैं, तो इनका ये आपका होगा आई, ये आपका ए वेक्टर, ये आपका बी वेक्टर, ये आपका सी वेक्टर, और इक्वल टू ये आपका हो जाएगा जीरो। ठीक है, कोप्लेनर हैं तो क्या करेंगे आप इसका, आप इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ से क्या आएगा आपका वन, ये क्या हो जाएगा आपका थ्री, ये क्या हो जाएगा आपका वन, ये क्या हो जाएगा आपका टू, ये क्या हो जाएगा आपका माइनस वन, ये क्या आपका माइनस फोर, ये क्या हो जाएगा zero. This is lambda, this is three. अगर कोप्लेनर हैं तो इसका डिटर्मिनेंट क्या होगा zero. If three vectors are coplanar then their determinant will be zero. ये आपको रूल पता होगा, अगर नहीं पता है तो अब आपको पता लग गया होगा कोप्लेनर कंडीशन क्या है। अगर आपको गिवन है तीन वेक्टर कोप्लेनर हैं तो उनका डिटर्मिनेंट क्या करते हैं, जीरो के इक्वल रख लेते हैं, वहां से वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। या फिर अगर आपसे चेक करवा रहा है कोप्लेनर है कि नहीं है तो आपको डिटर्मिनेंट फाइंड करना पड़ेगा। इक्वल टू अगर जीरो आ गया तो कोप्लेनर हैं और नहीं आया तो कोप्लेनर नहीं है। ये ऑलरेडी गिवन है, अच्छी बात है। डिटर्मिनेंट फाइंड करेंगे क्या आएगा आपको, वन ले लिया आपने यहाँ से, तो वन ले लिया से रो और कॉलम गायब होंगे, यहाँ से आएगा माइनस थ्री माइनस थ्री और प्लस फोर लैम्डा। फिर आपका आएगा माइनस थ्री, फर्स्ट रो गायब, सेकंड कॉलम गायब, क्या आएगा थ्री टू जा सिक्स माइनस जीरो, तो आपका सिक्स ही हो जाएगा ये, प्लस वन, रो और कॉलम गायब तो क्या आएगा टू लैम्डा माइनस जीरो, तो ये आएगा टू लैम्डा, बाहर क्या आपका वन, एक सेकंड वन लिख लेते हैं यहाँ पर, ये आपका है वन इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से क्या आएगा आपका माइनस का three plus four lambda minus eighteen plus two lambda equal to zero. यहाँ से आप लैम्डा फाइंड करेंगे, देखिए टू और ये क्या आपका फोर, तो सिक्स आपको हो जाएगा प्लस का और ट्वेंटी वन क्या हो जाएगा माइनस का। तो यहाँ से ले सकते हैं six lambda minus twenty one equal to zero. तो यहाँ से आएगा six lambda equal to twenty one, divide करेंगे क्या आएगा twenty one upon six lambda equal to three से डिवाइड किया सेवन, थ्री से डिवाइड किया टू, तो लैम्डा इक्वल टू क्या आ गया आपका सेवन बाई टू आपका करेक्ट आंसर है। आपको पता लग गया होगा कैसे चेक करते हैं। अगर आपको कभी भी कोप्लेनर फाइंड करवाता है तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, कुछ भी हार्ड नहीं है, बहुत ईजी है, ठीक है। तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि आपको जो भी वेक्टर गिवन है, तीन वेक्टर गिवन है, आप उनका डिटर्मिनेंट फाइंड करेंगे, ठीक है। और डिटर्मिनेंट फाइंड करने पर अगर इक्वल टू जीरो आ गया तो कोप्लेनर हैं, और अगर आपसे ये कह रहा है कि कोप्लेनर हैं लैम्डा फाइंड करो तो इसका डेफिनेटली डिटर्मिनेंट क्या होगा, जीरो होगा, ये आपको ऑलरेडी पता होगा, ठीक है। तो अब समझेगा ध्यान से, नेक्स्ट इसमें क्या है वो देख लेते हैं यहाँ से।
अगला क्वेश्चन देख लें, अगला बहुत अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि मैंने बहुत ही सिलेक्टिव क्वेश्चन आपके लिए सिलेक्ट किए हैं, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन मैं आपको नहीं कराऊंगा, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे वही कराऊंगा, क्योंकि टाइम की शॉर्टेज है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं यहाँ पर, यहाँ से कह रहा है कि इफ, यहाँ पर केवल आपको A cap, B cap and C cap. अब ये कैप का क्या मीनिंग है, ए क्या आपका यूनिट वेक्टर, बी आपका यूनिट वेक्टर और सी भी क्या आपका यूनिट वेक्टर। तो यहाँ पर आपको A vector, B vector, C vector, तीनों ही क्या आपके यूनिट वेक्टर है, एंड आपका है एंड सी वेक्टर, सी आपका यूनिट वेक्टर है, और तीनों ही क्या है म्यूचुअली परपेंडिकुलर। अगर म्यूचुअली परपेंडिकुलर हैं then A vector dot B vector, B vector dot C vector, C vector dot A vector equal to क्या होगा, जीरो। ये आपको ऑलरेडी पता है, ठीक है। आप लिखेंगे are mutually perpendicular, mutually perpendicular, ठीक है। तो अब मैं थोड़ा सा इसे एक्सप्लेन करता हूं, तो आपको क्या फाइंड करना है, आपको आपको फाइंड करना है two A cap plus B cap plus C cap की मैग्नीट्यूड की वैल्यू क्या होगी, ये आपको फाइंड करना है, ठीक है। ये एक बार और एक्सप्लेन कर देता हूँ, दमदार क्वेश्चन ज़्यादा दमदार नहीं है, बहुत ही इजी है, बस आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। अगर आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर है तो I hope mathematics फिर आपको हार्ड लगने वाला नहीं है, क्योंकि थोड़ा कॉन्सेप्ट इसमें लगाना पड़ता है। इसके लिए आपको मैंने दो वीडियो बनाई है, वीडियो वन और वीडियो टू बनाई है इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन वीडियो। अगर आपने उन वीडियो को अगर ध्यान से देख लिया तो ये श्योर है जितने भी क्वेश्चन करा रहा हूँ फिर ये हलवा है समझो बस तुरंत खत्म होने वाला है, ऐसा नहीं लगेगा चुटकी तेज, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या क्या बने, ए क्या आपका यूनिट वेक्टर, ये तीनों ही क्या है unit vector, magnitude of A, magnitude of B, magnitude of C, तीनों ही क्या है यूनिट वेक्टर है। तो इस मैग्नीट्यूड क्या होगा वन। पहली बात तो मैंने ये लिख ली, ये सॉल्यूशन में लिख रहा हूं मैं। फिर कह रहा म्यूचुअली परपेंडिकुलर, तो A dot B, A dot B, B dot C and C dot A, इन तीनों की ही वैल्यू क्या होगी जीरो वेक्टर के जीरो के इक्वल होगी। क्योंकि देखो सीधी बात है, तीन वेक्टर अगर म्यूचुअली परपेंडिकुलर हैं, अब नाम ही परपेंडिकुलर आ गया, सीधी बात है, तो इसका मतलब ए डॉट बी आपने पढ़ा A vector dot B vector equal to magnitude of A magnitude of B into cos theta, और कॉस नाइन्टी क्या होता है जीरो, तो ए डॉट बी क्या हो जाएगा जीरो, सारी जीरो के इक्वल हो गई। अब आपको फाइंड करनी है इसकी वैल्यू, तो आप इसे कर सकते हैं, आप इसे कर सकते हैं, एक second, two A cap plus B cap plus C cap. आप करेंगे स्क्वायरिंग, स्क्वायर करेंगे इसका स्क्वायर, और यहाँ स्क्वायर का मतलब यहाँ होल स्क्वायर नहीं कर सकते आपसे, एस एस लिखना पड़ता है, two A cap B cap plus C cap. आपने स्क्वायर किया, इस तरह लिख लिया, सेम से इंटू कर ली। अगर मैं इससे इसकी इंटू करता हूँ टू टू जो क्या आएगा four, A cap into A cap क्या आएगा, ए कैप का होल स्क्वायर, आप करेंगे ए कैप का होल स्क्वायर प्लस, फिर आप करेंगे two A cap into B cap, ठीक है, फिर आप करेंगे two A cap into C cap plus B से इंटू करेंगे क्या आएगा two B cap into A cap, ये आपका है ए कैप। फिर आप करेंगे प्लस, आप देखो हमने क्या किया बी से इंटू की, तो यहाँ से क्या आएगा टू ए कैप हो गया, two B A cap, two, और यहाँ से बी इंटू ए कैप, एक सेकंड रुक जाओ, यहाँ पर टू आपका आएगा टू है, ठीक है, बी इंटू बी आपका B cap, B cap into B cap plus, फिर आप करेंगे बी इंटू सी कैप, आगे लिख लेता हूँ B cap into C cap plus A से सी से इंटू करूँगा क्या आएगा two C cap into A cap plus C cap into B cap plus C cap का होल स्क्वायर। देखिए आंसर निकलने वाला बहुत ही ईजी है, सिंपल जैसे मल्टीप्लाई करते हुए इंटू किए मैंने। अब ये क्या म्यूचुअली परपेंडिकुलर, तो ए डॉट बी ये क्या हो जाएगा जीरो, ए डॉट सी ये भी क्या हो जाएगा जीरो, बी डॉट ए ये क्या हो जाएगा जीरो, और आपका बी डॉट सी ये भी क्या हो जाएगा जीरो, सी डॉट ए ये भी जीरो, सी डॉट बी ये भी जीरो, सारा जीरो हो गया, ठीक है। सिर्फ बचा क्या फोर ए कैप का होल स्क्वायर। तो ए कैप किसके इक्वल है, इसका मैग्नीट्यूड क्या है वन, तो वन का स्क्वायर क्या आएगा वन, तो यहाँ से क्या आएगा फोर। एक सेकंड देख लेते हैं, यहाँ पर आपका आएगा, यहाँ पर आपका आएगा four into one that is four, ये आपका आ जाएगा फोर इंटू वन। फिर आप देखेंगे यहाँ से क्या बचा आपका, यहाँ से बचा आपका बी इंटू बी क्या आएगा, बी कैप का होल स्क्वायर, ये भी क्या आ जाएगा वन, ये भी क्या आ जाएगा वन, तो आप करेंगे प्लस वन प्लस वन, तो that will be क्या आंसर आ गया सिक्स, आपका करेक्ट आंसर आपका सिक्स आ चुका है। तो इस तरह से आप बहुत ही इजीली क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, यहां से कह रहा find the projection of A vector on B vector. आपको ए वेक्टर का, आप ये समझिए ये आपका है बी वेक्टर और ये समझ लीजिए आप ये है आपका ए वेक्टर।
ठीक है, ये आपका है ए वेक्टर। तो आपको ए वेक्टर का बी वेक्टर पे क्या करना, प्रोजेक्शन। प्रोजेक्शन होता क्या समझाऊंगा इसके बाद, देखिए मैं हालांकि समझा दिया आपको, फिर भी एक बार बता देता हूँ प्रोजेक्शन क्या होता है। ये आपको शैडो जो दिख रही है, लेंथ, ये जो शैडो दिख रही है, ये लेंथ आप देख रहे हैं, ये देखो यहाँ से और इस वेक्टर तक जो डिस्टेंस जो आ रही है, ये डिस्टेंस ही क्या होती है, projection of A vector on B vector. मतलब अगर आप ए वेक्टर से बी वेक्टर को ज्वाइन करते हैं जहाँ से, ठीक है, तो वहाँ से उसकी लेंथ क्या होगी। अगर मैंने मैंने देखा कि मैंने ए वेक्टर को यहाँ से मैंने क्या देखा, इसको ज्वाइन किया, तो ये जो लेंथ होती है, ये जो लेंथ होती है वही क्या होती है, प्रोजेक्शन होता है। क्या होता है, प्रोजेक्शन। तो यहाँ से फॉर्मूला बनता है A vector into B cap. देखो आपको क्या फाइंड करना है, projection of A vector on B vector, जिसमें ऑन किस पर है, बी वेक्टर पर है, तो इसका बी का क्या लेना आपको, यूनिट वेक्टर। तो यहाँ से बन जाएगा आपका A vector A vector dot B vector upon magnitude of B vector. इस तरह से आप इसे इजीली फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ से क्या आएगा, A vector dot B vector upon magnitude of B vector, ठीक है, ये इसका फॉर्मूला है। यहाँ से मैं एक दो क्वेश्चन कराऊंगा, आपको कहानी पकड़ में आ जाएगी। तो यहाँ पर सपोज आपने लेट कर लिया, ए वेक्टर आपको गिवन है two i plus four j plus three k, ये आपको गिवन है, and B vector equal to given है three i plus four j plus two k cap. मैंने ऐसे एक लेट कर लिया एग्जाम्पल। आपको ए वेक्टर गिवन है, आपको बी वेक्टर गिवन है, आपसे फाइंड करवा रहा प्रोजेक्शन ऑफ, आपसे फाइंड करवाएगा projection of projection of A vector on B vector. अब देखिए ऑन लिखा हुआ, ऑन किस पर है आपका, बी पर आपको प्रोजेक्शन फाइंड करना, आपको वेक्टर ए का वेक्टर बी पर प्रोजेक्शन फाइंड करना। जिस वेक्टर पर हम प्रोजेक्शन फाइंड करते हैं हम लेते हैं उसका यूनिट वेक्टर, हम उसका लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से क्या फॉर्मूला बन जाएगा आपका, बन जाएगा A vector dot B cap equal to A vector dot B vector upon magnitude of B vector, ठीक है, ये फाइंड करते हैं। तो ए डॉट बी अगर मैं करता हूँ क्या आएगा, थ्री टू जा सिक्स प्लस फोर फोर जा सिक्सटीन आपका हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स आपका हो जाएगा, अपॉन मैग्नीट्यूड ऑफ बी अगर करते हैं क्या आएगा, थ्री का square nine, nine plus sixteen plus four, तो ये आपका आएगा रूट ट्वेंटी नाइन। तो यहाँ से कितना आएगा आपका, यहाँ से बाईस twenty eight upon root twenty nine. तो यहाँ से क्या आ गई, this is the length of projection, मतलब लेंथ शैडो जब हम डालते हैं वही इसकी क्या होती है, लेंथ ही क्या होता है, प्रोजेक्शन आपका होता है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पर इफ आपको गिवन है मैग्नीट्यूड ऑफ ए गिवन है आपको eight and magnitude of B आपको गिवन है three and A vector cross B vector का भी मैग्नीट्यूड आपके बने ट्वेल्व। आपको फाइंड करना है theta, find angle angle between A vector and B vector. आपको ए वेक्टर और बी वेक्टर के बिटवीन आपको एंगल फाइंड करना है। तो देख लेते हैं क्या होगा, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। तो यहां से आपका आएगा A vector cross B vector equal to magnitude of A vector magnitude of B vector into क्या आएगा साइन थीटा और एन कैप। एन कैप क्या होता है, ये नॉर्मल परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर आपका होता है, लिखने की नीड नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या रहा है, यहाँ पर भी क्या लगा लिया आप मोड, यहाँ पर भी लगा लिया आपने मोड। तो यहाँ ए क्रॉस बी का जो मैग्नीट्यूड किसके इक्वल है ट्वेल्व इक्वल टू ए का मैग्नीट्यूड क्या आपका, ए का मैग्नीट्यूड आपका है एट, तो एट लिख लिया। बी का मैग्नीट्यूड क्या आपका थ्री, तो थ्री लिख लिया, इंटू साइन थीटा। देखो मैग्नीट्यूड का मतलब है यहाँ पर वैल्यू नेगेटिव तो है नहीं है, तो यहाँ से क्या करो डिवाइड में पहुंचा दो, ठीक है। तो यहाँ से क्या आएगा ट्वेंटी फोर डिवाइड करके आएगा one upon two equal to sine theta. और आपको पता है साइन में वन अपॉन टू क्या होता है thirty degree, that will be pi by six. तो यहाँ से आपका आएगा पाई बाई सिक्स, तो आपसे लिख सकते हैं sine pi by six one upon two को इक्वल टू आएगा sine theta, sine sine cancel, theta क्या आएगा पाई बाई सिक्स। तो ये आ गया इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। आप देखिए नेक्स्ट क्या होगा क्वेश्चन, नेक्स्ट हम देख लेते हैं। प्रोजेक्शन मैंने करा दिया, अब आपसे कह रहा है find the value of lambda find करना आपको, और परपेंडिकुलर गिवन है आपको, ठीक है। तो यहाँ पर कह रहा है टू आपको ए वेक्टर गिवन है, A vector equal to two i plus lambda j cap plus three k cap and आपको बी वेक्टर गिवन है three i cap plus two j cap minus four k cap. अब यहाँ पर दो वेक्टर गिवन है, वेक्टर का मतलब क्या लाइन सेगमेंट ही होती है, तो ए क्या एक लाइन सेगमेंट है, बी भी क्या एक लाइन सेगमेंट है। अब ये करा दोनों ही लाइन सेगमेंट एक दूसरे पर क्या कर रही हैं, परपेंडिकुलर ड्रॉ हो रही हैं, मतलब नब्बे डिग्री का एंगल बना रही हैं, ठीक है। तो आपको फाइंड करना है इसमें लैम्डा की वैल्यू क्या होगी, ये चेक करना है। तो मैं आपको बता देता हूं, अगर दो वेक्टर परपेंडिकुलर हैं तो इसके लिए कंडीशन है उनके डीआरस का प्रोडक्ट का सम क्या होता है, जीरो होता है। अगर पैरेलल हैं तो A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two पढ़ा होगा आपने, ठीक है। अगर परपेंडिकुलर हैं तो क्या होता है, फोर परपेंडिकुलर, फोर परपेंडिकुलर होता है A one into A two plus B one into B two plus C one into C two equal क्या होता है, जीरो। ये आपने पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा है तो आप इसे नोट कर लें, ठीक है। और एक बार और बताता हूँ एक चीज़ है, जैसे नॉर्मली ये समझो, अगर आपसे कहते हैं डॉट प्रोडक्ट जीरो है तो डॉट प्रोडक्ट जीरो कब होता है, डॉट प्रोडक्ट में आता है कॉस, कॉस कब होता है जीरो, जब परपेंडिकुलर। अगर दो वेक्टर परपेंडिकुलर हैं तो उनका डॉट प्रोडक्ट जीरो होता है, अगर दो वेक्टर पैरेलल हैं तो उनका क्रॉस प्रोडक्ट जीरो होता है। ये याद रखें, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपके काम आएगा। तो यहाँ से देख लेते हैं, आप A one into A two करेंगे तो क्या आएगा, टू थ्री जा सिक्स आपका हो जाएगा, प्लस टू लैम्डा आपका हो जाएगा, और यहाँ से आएगा प्लस थ्री फोर जा ट्वेल्व आपका ट्वेल्व इक्वल टू जीरो। तो सॉल्व करेंगे क्या आएगा, यहाँ से आएगा two lambda equal to six, तो लैम्डा इक्वल टू आपका हो जाएगा थ्री। तो लैम्डा इक्वल टू क्या होगा, अगर करा दो वेक्टर या दो लाइन सेगमेंट एक दूसरे के साथ अगर नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाती हैं तो इसका मतलब उनके बीच में, ठीक है, उनके बीच में क्या कंडीशन होगी, A one A two plus B one B two plus C one C two equal to zero होना चाहिए, तभी ये पॉसिबल हो पाएगा, ठीक है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, आपको यहाँ पर गिवन है if magnitude of A vector given है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अच्छा क्वेश्चन है। Magnitude of A vector equal to आपको गिवन है two and magnitude of B vector आपको गिवन है सेवन सेवन और एंड आपको गिवन है A vector cross B vector की वैल्यू गिवन है A vector cross B vector equal to given है आपको three i cap plus two j cap plus six k cap. मैंने यहाँ पर एक क्वेश्चन नोट कर लिया है, यहाँ पर गिवन है magnitude of A vector given आपको two, magnitude of B vector given आपको seven and A cross B आपको गिवन है three i plus two j plus six की आपको क्वेश्चन गिवन है। और क्या फाइंड करना आपको, फाइंड करना angle between A vector and B vector आपका क्या होगा। बहुत ही खत्म क्वेश्चन है, ठीक है, बस समझेंगे ध्यान से। आपने एक फॉर्मूला पढ़ा है एंगल बिटवीन टू वेक्टर वाला, A vector cross B vector equal to magnitude of A vector magnitude of B vector into sine theta, और एन कैप लिखने जो होते हैं एन कैप डायरेक्शन शो करता है, ठीक है। यहाँ से आप लिखेंगे दिस, तो यहाँ से ए डॉट बी आपको ऑलरेडी गिवन है। अब लेकिन ए डॉट बी से एंगल आएगा नहीं, तो क्या करेंगे अब इसके लिए आप इधर भी मैग्नीट्यूड लगाएंगे और इधर भी मैग्नीट्यूड लगा लेंगे, ठीक है, पूरे मैग्नीट्यूड निकालेंगे। तो इसका मैग्नीट्यूड क्या आ जाएगा आपका, थ्री का स्क्वायर क्या आ जाएगा आपका नाइन, टू का स्क्वायर आएगा फोर, नाइन प्लस फोर क्या आएगा आपका थर्टीन प्लस थर्टी सिक्स। अब देखिए ये आएगा थर्टी सिक्स प्लस फोर, ये आपका फोर्टी प्लस थ्री का स्क्वायर नाइन, तो आपका आएगा डायरेक्ट लो सेवन, इसको लिख सकता हूँ मैं, क्योंकि आप पता लगा ये फोर्टी नाइन आपका होने वाला है। फोर्टी नाइन का रूट क्या आता है आपका सेवन, तो इसका मैग्नीट्यूड क्या आएगा seven equal to magnitude of A के बने टू का मैग्नीट्यूड टू ही रहेगा, इसका मैग्नीट्यूड आपका आएगा सेवन इंटू साइन थीटा। देखो साइन थीटा रहेगा मॉडुलस, क्योंकि इसका मतलब ये नेगेटिव नहीं हो सकता, पता ही नेगेटिव तो है नहीं, फर्स्ट क्वाड्रेंट ले रहे हैं हम, तो ये क्या आएगा दिस। तो यहाँ से डिवाइड करेंगे क्या आएगा one upon two equal to sine theta. और आपको पता है साइन में वन अपॉन टू क्या होता है, साइन पाई बाई सिक्स, तो यहाँ से आप कर सकते हैं sine pi by six equal to sine theta. तो थीटा क्या आ जाएगा, थीटा इक्वल टू आपका आएगा पाई बाई सिक्स, ये आपका करेक्ट आंसर आ चुका है, ठीक है। अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का, ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत ही ध्यान से पढ़ना है और NCERT में कुछ मिसलेनियस के एग्जाम्पल्स जरूर करें, उन्हें गलती से भी ना छोड़ें, ठीक है। मिसलेनियस के एग्जाम्पल बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं चैप्टर टेन के। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से करा लेट ए वेक्टर आपको गिवन है four i cap plus five j cap minus k cap. यहाँ से आपने ए वेक्टर लेट कर लिया, A vector equal to four i plus five j minus k cap आपको गिवन है, एंड बी वेक्टर आपको गिवन है, B vector equal to i minus four j plus five k cap and C vector equal to आपको गिवन है three i cap plus j cap minus k cap. यहाँ से मैंने क्वेश्चन नोट कर लिया, ए वेक्टर गिवन है आपको, बी वेक्टर गिवन है, सी वेक्टर आपको गिवन है। क्या कह रहा है आपसे, फाइंड ए वेक्टर डी। आपको एक डी वेक्टर आपको फाइंड करना है कि डी वेक्टर क्या होगा, यहाँ लगाता हूँ क्वेश्चन मार्क, क्योंकि ये आपको फाइंड करना है। फिर करा which is perpendicular to both C vector and D B vector, और डी जो वेक्टर जो फाइंड करना है वो आपका सी वेक्टर और बी वेक्टर पर क्या है, ये परपेंडिकुलर है, ठीक है। ये डी जो वेक्टर है वो सी और बी दोनों पर ही परपेंडिकुलर है। उसके बाद आपको और गिवन है D vector dot A vector की जो वैल्यू है वो किसके इक्वल है, इक्कीस के इक्वल। आपको डी वेक्टर आपको फाइंड करना है। समझने की कोशिश करेंगे, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और I hope मैं आपको इस तरह से क्वेश्चन कराने वाला हूँ, डेफिनेटली आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत सारे स्टूडेंट की कंप्लेन होती है कि सर ये क्वेश्चन मैं कई बार पढ़ लिया, अभी तक मैं क्लियर नहीं हुआ, और इतना मैं श्योरिटी दे रहा हूँ, इसे करने के बाद आपको कभी इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं रहेगी।
तो यहाँ पर आपको ए vector के वन है, बी vector के वन है, सी vector के वन है, और यहाँ पर आपको डी वेक्टर आपको ये फाइंड करना है। आप समझेंगे ध्यान से, आपसे बोला है कि डी जो वेक्टर है आपका, डी वेक्टर डी वेक्टर आपका परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर टू, ये आपका है perpendicular to C vector and B vector. समझने की कोशिश करेंगे, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, मैं मेथड एक ऐसा अच्छा लगाने वाला हूँ, आप यकीन नहीं करेंगे इतना बड़ा क्वेश्चन छोटा सा कैसे हो गया। आपसे बोला गया कि डी जो वेक्टर है आपका, डी वेक्टर सी वेक्टर पर और बी वेक्टर पर दोनों पर ही परपेंडिकुलर है। अब देखो सी वेक्टर और बी वेक्टर आपस में क्या है, मुझे इस बात से कोई लेना देना नहीं है, ये सी और बी आपस में पैरेलल हैं, परपेंडिकुलर हैं या कुछ और हैं, इस बात से हमें कोई लेना देना नहीं है। हमें सिर्फ इतना देखना है कि डी वेक्टर आपका सी और बी दोनों पर ही परपेंडिकुलर है। अगर डी वेक्टर आपका सी पर परपेंडिकुलर है, बी पर परपेंडिकुलर है, तो इस केस में डी जो वेक्टर होगा आपका, डी वेक्टर आपका जो होगा वो आपका हो जाएगा C vector cross B vector के लैम्डा टाइम आपका हो जाएगा। ये याद रखें, सी ये फिक्स रूल है, डी वेक्टर आपका जो होगा C vector cross B vector के क्या हो जाएगा, लैम्डा टाइम हो जाएगा। तो आप यहां से करेंगे डी वेक्टर इक्वल टू क्या आएगा आपका, तो यहां से आएगा D vector equal to lambda into C vector. और सी वेक्टर क्या है देख लेते हैं यहां से, एक सेकंड देख लेता हूं। सी के वन आपको थ्री वन माइनस वन, यहाँ लिख लेते हैं आप आई, ये आपका जे, ये आपका हो जाएगा के, ठीक है। यहाँ पर आप लिख लेते हैं एक सेकंड, सी के वन आपको three one minus one, three one minus one and B vector के वन आपको one minus four five, one minus four five. आपने यहाँ से क्या कर लेंगे, आप सॉल्व करेंगे क्या आएगा, लैम्डा आपका कांस्टेंट बाहर रहेगा, आपने लिया आई कैप, ये रो गायब, एक कॉलम गायब, यहाँ से क्या आएगा आपका, ये आपका आएगा five minus four minus J cap, ये रो गायब कॉलम गायब क्या आएगा फाइव थ्री या फिफ्टीन प्लस वन, ये आपका आएगा सिक्सटीन प्लस के कैप। तो यहाँ से आपका ये रो गायब है, कॉलम गायब कितना आएगा थ्री फोर या twelve minus twelve minus one, तो ये आपका आएगा माइनस थर्टीन। तो सॉल्व करते हैं क्या आएगा, ये आपका आ जाएगा, तो सबट्रैक्ट किया तो आई कैप लैम्डा आपका एज it is, ये आपका हो जाएगा I cap minus sixteen J cap minus thirteen K cap.
यहाँ से आपने फाइंड कर लिया डी वेक्टर, ये आपका आ चुका है डी वेक्टर। और आगे कंडीशन क्या गिवन है वो लिख लेते हैं। और आगे कंडीशन गिवन है आपको D vector dot E vector equal to given आपको ट्वेंटी वन। ये और समझेंगे ध्यान से। डी तो आपने फाइंड कर लिया, डी आपका ये हो गया। आगे इसको अगर मैं लिखता हूँ तो आपका क्या आएगा, लैम्डा आपका एज it is और डी वेक्टर आपका आ जाएगा, क्योंकि आपको डी इंटू ए करना है ना, तो I minus sixteen J minus thirteen K, तो I minus sixteen J minus thirteen K cap, ये आपका आएगा लैम्डा इंटू, देखो ये क्या आएगा, ये आपने कर लिया यहाँ पर D vector dot A vector equal to, तो डी आपका ये आ गया इंटू ए वेक्टर, और ए वेक्टर क्या गिवन है देख लेते हैं एक बार। ए वेक्टर के बना आपको four i five j minus k, four i, एक सेकंड दोबारा देख लेते हैं, five j minus k plus five j cap minus k cap equal to के बना आपको ट्वेंटी वन। तो सॉल्व करेंगे क्या आएगा, देखिए आई की अगर आई से इंटू करूंगा तो ये जाएगा फोर, ये फोर और आपका लैम्डा आपका एज it is, lambda तो आपका एज it is रहेगा, तो यहाँ से क्या आएगा फोर, जे इंटू जे करेंगे तो क्या आएगा सिक्सटीन फाइव जाएगा एट्टी, तो माइनस का एट्टी हो जाएगा आपका एट्टी। अब इसके लिए minus minus plus thirteen equal to twenty one, तो यहाँ से क्या आएगा लैम्डा आपका एज it is, तो अंदर क्या आएगा देखो प्लस का सेवनटीन माइनस का एट्टी, अगर मैं सेवनटीन प्लस का है और एट्टी माइनस का है तो यहाँ से क्या आएगा आपका सिक्सटी थ्री बचेगा, सिक्सटी थ्री माइनस का इक्वल टू ट्वेंटी वन। अगर आपसे डिवाइड करेंगे तो लैम्डा इक्वल टू आ जाएगा माइनस का वन बाई थ्री, तो लैम्डा क्या आएगा आपका माइनस का वन बाई थ्री। आपको क्या फाइंड करना है डी वेक्टर, और डी वेक्टर देखिए किसके इक्वल है, डी वेक्टर आपका इक्वल है ये, तो यहाँ पर जहाँ भी लैम्डा है इस प्लेस पे क्या रख देंगे आप माइनस का वन बाई थ्री पुट कर देंगे, यहाँ पर लैम्डा इक्वल टू माइनस का वन बाई थ्री पुट कर देंगे, तो इस तरह आपका डी वेक्टर आपका फाइंड कर जाएगा। तो ठीक है, ये आपका फाइंड हो जाएगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। और आपको मैं बता दूं आपको NCERT के एग्जाम्पल्स बहुत ही ध्यान से करने हैं और इस चैप्टर की मिसलेनियस आपको विद एग्जाम्पल बहुत ध्यान से करनी है, ठीक है, क्योंकि नॉर्मली जो क्वेश्चन आपके निकलते हैं वो मिसलेनियस से, और मिसलेनियस के सामने जो एग्जाम्पल होते हैं, मतलब मिसलेनियस के जो एग्जाम्पल होते हैं वहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा निकलते हैं, क्योंकि नॉर्मली बच्चे पढ़ते पढ़ते क्या करते हैं, चैप्टर पढ़ते रहेंगे लेकिन मिसलेनियस जैसे आते हैं उसे छोड़ देते हैं। आपका सेवेंटी से एट्टी परसेंट जो पेपर आपका निकलता है वो मिसलेनियस विद एग्जाम्पल्स निकल रहा है, तो ये समझो आपको विद एग्जाम अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। और I hope मैंने आपको जितने भी क्वेश्चन कराए हैं सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। इसी टाइप के क्वेश्चन की आप मैक्सिमम मैक्सिमम प्रैक्टिस करें, ठीक है। Thank you guys watching this video.